Hello and welcome back friends to your trading channel trading with Rohan. Friends, हमने अक्सर देखा है कि हमको ज़्यादातर लॉसेस ऑप्शंस में होते हैं और थोड़े बहुत लॉसेस स्टॉक्स में भी होते हैं, बट ओवरऑल ज़्यादातर लोग लॉसेस में ही रहते हैं। तो दोस्तों आज का ये कॉन्सेप्ट आपका लाइफ चेंजिंग कॉन्सेप्ट रहेगा, क्योंकि मैं ऐसी कुछ चीज़ें बातें बताने वाला हूं जिसमें आपको कभी भी over long period of time loss होगा ही नहीं। तो ऐसी क्या चीज़ है मार्केट में जिससे हमको कभी लॉस ही नहीं हो सकता, तो वो चीज़ें भी हम इस वीडियो में कवर अप करने वाले हैं। तो पहले हम एक डिफरेंस देखेंगे, what is index fund and ETF. तो दोस्तों पहले हमको देखना होगा इंडेक्स फंड क्या है एंड etf क्या है। तो दोस्तों इंडेक्स फंड वो होते हैं जिसमें आप एक एनएवी बाय करते हैं, that is एक आप म्यूचुअल फंड बाय कर रहे हो, म्यूचुअल फंड आपने खरीदा है, उसका जो भी एनएवी है वो आप हर मंथ एसआईपी पे कर रहे हो या आपने लमसम में एक साथ इन्वेस्ट किया है, ठीक है। तो ये इंडेक्स फंड एक तरह का म्यूचुअल फंड होगा और ये म्यूचुअल फंड्स तरह-तरह की कंपनीज में इन्वेस्ट करते हैं आपके पैसे और उसके बेस पे आपको एक रिटर्न मिलता है। तो ठीक है, तो ये फ्लक्चुएट हो सकता है, शायद वो कंपनी जिसमें उन्होंने ज़्यादा पैसे लगाए वो इतने आउट परफॉर्म न करे, तो उस हिसाब से इंडेक्स फंड में भी लॉसेस हो सकते हैं। But over the period of time कौन कैसा परफॉर्म कर रहा है ये अलग-अलग म्यूचुअल फंड अलग-अलग तरीके से वर्क करेंगे। अब हम बात करने वाले एक्सचेंज ट्रेडेड फंड। दोस्तों एक्सचेंज ट्रेडेड फंड से पहला वर्ड आता है एक्सचेंज, यानी कि इसको आपको एनएसई या बीएसई में ही ट्रेड करना है, that is NSE exchange and BSE exchange. तो इसे कहा जाता है एक्सचेंज ट्रेडेड फंड। अब ये etf क्या होते हैं और तरह-तरह के etf क्या हैं, तो ये कॉन्सेप्ट भी हम देखने वाले हैं। इसको आप एक शेयर्स के तरीके से बाय एंड सेल कर सकते हो और आपको जिस तरह के, अम, स्टॉक्स में दिखा रहा है कि यहाँ पे 100 पे एक सेलर खड़ा है एंड 101 पे या 99 पे बायर खड़ा है, तो उसमें भी इस तरह का ही सब कुछ होता है जिस तरह का डिटेल्स शेयर्स में होते हैं। बट डिफरेंस इतना होता है कि यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे इसका आईपीओ नहीं आता है, ठीक है। जैसे आपको लिस्टिंग, तो यहाँ पे एक नॉर्मल वे में लिस्टिंग होती है एक्सचेंज में, एक एनएफओ टाइप की एक्सचेंज में लिस्टिंग होती है और इसमें भी अलग-अलग कंपनियां हैं जो ये ETF that is exchange traded fund provide करने वाली है। तो दोस्तों अब हम फोकस शिफ्ट करेंगे एक्सचेंज ट्रेडेड फंड की तरफ। अब मैंने आपको दो डिफरेंस बता दिए कि इंडेक्स फंड में आपको लॉस हो सकता है over the period of time भी, बट एक्सचेंज ट्रेडेड फंड में chances are very very less for getting losses, less भी नहीं 99.99%, सिर्फ वो 0.01% रखना पड़ता है क्योंकि 100% कहीं पे भी गारंटी नहीं रहती है। तो वो 0.001% ही है, तो आपको किस तरह से 100% के अराउंड प्रॉफिट हो सकता है? तो चलिए वो टॉपिक भी हम देखते हैं अभी। तो दोस्तों what are ETF and बीस, अब ये etf kya hota hai और बीस क्या होता है, तो अब हम इसे समझेंगे पहले। तो दोस्तों अब हम देख सकते हैं निप्पॉन इंडिया etf बीस। अब ये बीस क्या है, और देखिए दोस्तों H D F C banking ETF है, S B I ETF, Nifty bank है। अब क्या होता है कि ये जो बीस और ये etf है ना, ये आपकी बैंक निफ्टी की कॉपी कर रहे हैं, ठीक है। अब आपको क्या लगता है यहां से बैंक निफ्टी आने वाले 5 साल 10 साल में कहां पे जाएगी? अभी समझो लेट से it is around 41 to 42,000, okay. तो आने वाले 5 साल में आपको क्या लगता है 60,000 जाएगी, 70,000 जाएगी? तो आपके 5 साल 10 साल में अगर सपोज आपका आंसर है यहां से अप ही जाने वाली है, या 60 जाएगी या 70 जाएगी या 80 जाएगी, देन आपको Bank Bees में इन्वेस्ट करना है थोड़े बहुत पैसे, क्योंकि आपको, आप यही अभी खुद बोल रहे थे कि ऊपर जाने वाले, यानी कि अगर ऊपर जाएगी over the period of time, then ये बीस भी ऊपर ही जाएंगे। क्यों? क्योंकि ये बीस क्या करते हैं, आपकी बैंक निफ्टी की नकल करते हैं। It just copies the index. अगर इंडेक्स इस तरह से बढ़ रहा है तो मैं भी इसी तरह से बढ़ूंगा, तो ये जस्ट कॉपी करते हैं। अभी जिसी ने, जिसने 10 साल पहले इंडेक्स देखा था और अभी का इंडेक्स में कितना डिफरेंस आया, जिसने 20 साल पहले इंडेक्स देखा था और अब इंडेक्स देख रहा है कितना डिफरेंस है, जिसने 30 साल पहले देखा था और अब दिख रहा है तो कितना डिफरेंस है। तो आने वाले 10, 20 और 30 सालों में भी यही डिफरेंस बरकरार रहेगा। तो निफ्टी, बैंक निफ्टी यहाँ से सभी चीजें ऊपर ही जाने वाली है over the period of time. अगर आप अभी इसे 195 में इन्वेस्ट करते हो, that is nifty bees में, तो आने वाले 10 साल में अगर निफ्टी यहां से 40,000 भी हो जाती है तो ये आपको 400 रुपए के अराउंड या उससे भी ऊपर में आपको दिखेगा। अब इसे मैं कह रहा हूं तो आप बोलोगे यहाँ पे तो 10 साल 20 साल में पैसा डबल होता है। तो दोस्तों आपको इस तरह से नहीं ट्रेड करना है। यहाँ पे जब कभी भी मार्केट में एक बहुत बड़ा डिप आता है ना, या 20% 20% का अराउंड का, तब आपको इसको बाय कर देना है एंड इसको चर्न करते रहना है। यानी कि स्मॉल क्वांटिटीज में आप बाय करते जाओगे, जब भी डिप फॉल आएगा, बड़ा फॉल आएगा, डिप आएगा, एंड then आपको लग रहा है कि नहीं अभी यहाँ से मार्केट बहुत ही ओवर प्राइस हो गई, तब आप इसे सेल कर दीजिए। ये क्या होता है, लोग ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं एंड then वो अपना अकाउंट जीरो कर देते हैं। तो जो लोगों को ऑप्शंस में ट्रेडिंग करने की आदत है ना, और जिसमें लॉस कर रहे हैं ना, तो वो इस etf में या बीज में शिफ्ट हो जाइए, ताकि क्या होगा, आपको एक स्टेबिलिटी मिलेगी। यहां से आपको इसमें भी ट्रेडिंग करना है तो आप इसमें भी ट्रेडिंग कर सकते हो दिन के हिसाब से। तो दोस्तों और एक चीज मैं बताना चाहूंगा, यहाँ पे निप्पॉन etf IT बीस भी है।
अब I T बीस क्या है, यानी कि ये I T index पे डिपेंड करेगा। जैसे यहाँ पे देख सकते हो आप, ये बैंक निफ्टी पे डिपेंड करता है, ये निफ्टी फिफ्टी पे, तो ये I T index पे डिपेंड करेगा। अगर I T index उस तरह से मूव करेगा तो ये भी इसी तरह से रिटर्न देगा। जब शुरुआत हुई तब ये बहुत ही कम प्राइस में अवेलेबल थे, बट अभी देखिए इनका प्राइस ओवर चले गया है। क्यों? क्योंकि अब यहाँ से बैंक निफ्टी और निफ्टी भी अपसाइड गए। और दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ यहाँ पे, यहाँ पे जो भी आप बीज में इन्वेस्ट करते हो ये आपके जैसे आप शेयर्स बाय करते हो वही पोर्टफोलियो में ही रहेगा आपको, तो आप इस बीज को भी ट्रैक कर पाओगे। और आपको ज़्यादातर ट्रेडिंग इस बीज में करनी है, that is Nippon India ETF, Nippon India ETF Nifty B and Nippon India IT bees. और इन तीनों में सबसे ज़्यादा ट्रेडिंग क्यों करनी है या ये क्यों बाय करना है, क्योंकि यहाँ पे लिक्विडिटी है। दोस्तों बड़े-बड़े म्यूचुअल फंड्स और या फिर फंड हाउसेस वो भी पैसा इसमें पैसा लगाते हैं, यानी कि जो एक्स्ट्रा पैसा रहता है कॉर्पस में नहीं रहता उसको यहाँ पे लगाते हैं, यानी कि वो भी यहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं। तो इस चीज़ में बहुत सारा लिक्विड रहता है। हालांकि इसमें लिक्विडिटी थोड़ी बहुत कम है, बट मैं प्रीफर करता हूँ आप Nippon India ETF bank bees, IT bees and nifty bees को ही प्रीफर करें, which is related to Nippon India. तो उम्मीद करता हूं आपको यहां से कुछ सीखने मिला रहेगा। एंड स्पेशली जो ऑप्शंस बायर्स और सेलर्स और जो जिन्होंने ऑप्शन में बहुत पैसा लगाया है एंड लॉस किया है, तो वो इस बीस को जरूर देखें, एक्सपेरिमेंट करें पहले एक महीने तक कि क्या सही में ये वर्क करता है, देन आप इन्वेस्टमेंट करना चालू करें। आप चाइल्ड एजुकेशन के लिए भी इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं on dips and sell on rise. उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो से आपको ज़रूर कुछ नया सीखने मिला है। अगर सीखने मिला है और आप मेरी लर्निंग कम्युनिटी को ज्वाइन करना चाहते हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हमें टेलीग्राम चैनल पे भी ज़रूर फॉलो, फॉलो करें। पूरा डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उम्मीद करता हूं आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करोगे ताकि जो ऑप्शंस में लॉस कर रहे हैं उनको यहाँ से कुछ सीखने मिले। Thank you friends for watching trading with rohan.